Hello friends, welcome to StudyBuzz. आज आपके लिए लेके आया हूं current affairs का नया एपिसोड, जिसमें मैं डिस्कस करूंगा मई 2020 की जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs रही है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, वो सारी की सारी यहां पे डिस्कस करेंगे। इससे पहले के एपिसोड अगर आपने नहीं देखे January, February, March, April, तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप पूरी की पूरी मंथली current affairs पढ़ सकते हो। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसी जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है वो आपको मिलती रहे। एंड इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है StudyBuzz Education, इसको आप फॉलो यहाँ पे कर सकते हो। अगर मैं बात करूं, अगर आप MBA कैट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारा पेन ड्राइव कोर्स आ चुका है, जिसमें आप क्वांट का, वर्बल का, एलआरडीए का और जीके का इंडिविजुअल कोर्स भी ले सकते हो। अदरवाइज आप कॉम्बो भी ले सकते हो, जिसमें आपको जीडीपीआई वैट साथ में कॉम्प्लीमेंट्री मिलता है। आपको इन पेन ड्राइव कोर्सेज में हर एक टॉपिक का वीडियो मिलता है, बेसिक से लेकर एडवांस तक, शॉर्टकट ट्रिक्स आपको सिखाई गई होती है। साथ में आपको मिलता है आपका इंडिविजुअल पोर्टल, जहां पे हर टॉपिक के practice questions with detail solution and analysis भी होते हैं। एंड जितने भी मेजर मेजर टेस्ट exams हैं उनकी टेस्ट सीरीज भी आपको दी जाती है। तो इतना करने के बाद ना ही आपको कोई बुक चाहिए, ना ही कोई कोचिंग जाना, ना ही कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी, फुल फ्लेजेड आपकी प्रिपरेशन यहाँ पे हो जाएगी। तो अगर आप डिटेल्स देखना चाहते हो, पोर्टल पे कितने नंबर ऑफ मॉक्स मिलेंगे, ये रहे, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेगा आपको, हर टॉपिक पे बेसिक्स लेके एडवांस तक, current affair का वीकली टेस्ट मिलेगा, साथ में आपको मिलेगा स्टडी प्लानर, जहां पे जब आप डेट सेट कर दोगे तो आपके goals of the day generate हो जाएंगे। तो अगर आप बाय करना चाहते हो तो वेबसाइट पे जा सकते हो studybuzz.co.in, अदरवाइज मुझे यहाँ पे व्हाट्सएप कर सकते हो double nine five eight nine three double seven zero five पे। अब मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे क्या क्या चीजें रही। तो इंडिया जो है फर्स्ट टाइम ज्यादा यूजर्स हो गए रूरल एरियाज में देन अर्बन एरियाज। IAMI की रिपोर्ट आई है जिसमें आपको ये अपडेट मिलता है। एंड अगर आपको ये सारी current affairs के नोट्स चाहिए तो Instagram channel StudyBuzz Education follow कर लेना, वहां पे आपको सारे के सारे अपडेट्स मिल जाएंगे। तो अकॉर्डिंग टू डिजिटल इंडिया की जो रिपोर्ट है उसमें पता चला है कि भाई आपके रूरल एरियाज में 227 एक्टिव यूजर्स रहे, which is more than the urban users. तो आपको यहाँ पे IAMI की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है और यह भी पूछा जा सकता है कि इंडिया में सबसे ज्यादा पहली बार इंटरनेट यूजर्स रूरल में कब हुए थे, तो आपको पता होना चाहिए मई 2020 में। साथ में स्टेट लेवल पे आपको पता होना चाहिए कि भाई दिल्ली में सबसे ज्यादा टॉप इंटरनेट का पेनिट्रेशन रहा है। सेकंड नंबर पे बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आपके लिए अपडेट है जो हुआ है वो ये है कि विप्रो का जो सीईओ और एमडी है वो रिप्लेस हो गया। भाई business awareness point of view से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है, क्योंकि जो पहले विप्रो के सीईओ रहे हैं वो रहे हैं अबिद अली नीमचवाला, इसको रिप्लेस कर दिया and Thierry Delaporte will become the new CEO. तो आपसे पूछा जा सकता है पहले कौन था, एंड इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि करंट जो आपके सीईओ बने वो पहले कौन सी कंपनी में, तो आपको पता होना चाहिए कैपजेमिनी से वो आए हैं। एंड नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि विप्रो के अलावा जो हमारी टॉप आईटी कंपनीज है इंफोसिस एंड टीसीएस, इनके करंट सीईओ और एमडी कौन है। देखते हैं कितने लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में पता है। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन यहां पे निकल के आता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपको पता चलता है कि जो अर्जुन मुंडा है, who is union minister for tribal affairs.
इन्होंने लॉन्च किया है गोल प्रोग्राम। गोल प्रोग्राम का मतलब क्या है? Going online as leaders programme, जिसका पर्पस क्या है? जिसका पर्पस है जो ट्राइबल एरियाज के यूथ है उनको डिजिटली आपको भाई एजुकेट करना है, लिटरेट करना है, एंड इससे क्या होगा, उनको नई स्किल्स मिलेंगी, नए सेक्टर्स में वो एंटर कर सकते हैं, जिससे हमारा फ्यूचर और बेटर हो सकता है। तो आपसे पूछा जा सकता है इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका पर्पस क्या है, एंड किसने इसको लॉन्च किया है। इसके बाद अगर हम बात करें तो भाई आईबीपी, आईबीपी मतलब इंटरनेशनल बजट पार्टनरशिप ने एक सर्वे कंडक्ट किया, ओपन बजट सर्वे 2019, जिसमें यह देखा गया कि इंडिया में और बाकी कंट्रीज में ट्रांसपेरेंसी कितनी है। तो उसमें इंडिया की जो रैंक है वो है फिफ्टी थर्ड रैंक आउट ऑफ जो टोटल 117 नेशन है, और जो कंट्री टॉप पे रही है वो रही है न्यूजीलैंड। ठीक है, तो 100 मार्क्स में से मिले थे तो न्यूजीलैंड को मिले 87 मार्क्स और इंडिया को मिले 49 मार्क्स। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया की रैंक क्या है ट्रांसपेरेंसी में एंड टॉप पे कौन है नंबर वन पे। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टीएस तिरुमूर्ति को अपॉइंट किया गया as the permanent representative of India to United Nation. United Nation मतलब जो यूएन होता है, तो आपको ये नाम पता होना चाहिए कि भाई किसको अब अपॉइंट किया गया है परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव। तो आंसर है टीएस तिरुमूर्ति। एंड किसको सक्सीड किया, इनसे पहले कौन रहे, इनसे पहले रहे सैयद अकबरुद्दीन। तो ये दोनों चीजें बहुत नाम इंपॉर्टेंट है, इनके नोट्स बना लेना एंड अगर नोट्स चाहिए तो Instagram channel पे मैं सारे नोट्स ये पोस्ट कर देता हूं, तो आप जा सकते हो वहां पे फॉलो कर सकते हो। इसके बाद another important highlight, World Bank जो है उन्होंने अपनी चीफ इकोनॉमिस्ट और नई वाइस प्रेसिडेंट को अपॉइंट किया है, तो आपको पता होना चाहिए कौन है ये। भाई एक प्रोफेसर है जिनको अब chief economist and vice president of World Bank बना दिया गया है। इनका नाम क्या है? कैरमेन रेनहार्ट। तो आपको पता होना चाहिए कि इनको अपॉइंट किया गया है as the latest chief economist and vice president. इसके बाद अगर हम बात करें तो MHRD, ministry of human resource development ने अनाउंस करा है, डेवलप करा है समर्थ, एक प्लेटफॉर्म ऐसा जिसका ऑब्जेक्टिव है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या नाम है जिसका पर्पस है एजुकेशन टू स्टूडेंट्स एंड किसने लॉन्च किया है? एमएचआरडी ने। इसका नाम क्या है? समर्थ नाम है, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव है quality education to students across all universities and higher education. ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें तो रस्किन बॉन्ड, रस्किन बॉन्ड बहुत पॉपुलर ऑथर है, तो इनकी नई बुक आई है, आपको पता होना चाहिए कि रस्किन बॉन्ड की जो नई बुक है hop on my adventures on boats trains and planes, इनके 86th बर्थडे पे ये बुक रिलीज हुई है। आप मुझे बताओ नीचे भाई रस्किन बॉन्ड की सबसे पॉपुलर बुक कौन सी है जो आपको पता है, ताकि भाई सबको पता चले डिफरेंट डिफरेंट बुक्स के नाम एंड इस तरह से आपको सारे नाम लर्न हो जाएंगे। इसके बाद एक और बहुत बड़ी ऑथर जेके रॉलिंग ने भाई, जिनको पता है भाई हैरी पॉटर ऑथर के नाम से ज्यादा जाना जाता है, इन्होंने भाई एक ऑनलाइन बुक रिलीज की है चिल्ड्रन के लिए जो भाई आपसे पूछी जा सकती है। तो इस बुक का ऑब्जेक्टिव क्या है, इसमें भाई मेजरली स्टूडेंट छोटे बच्चों को टारगेट की गई है, ऑनलाइन बुक है जिसमें भाई जो लॉकडाउन का पीरियड रहा उसमें जो चिल्ड्रन है वो आपके एंटरटेन हो सके। तो भाई आपको इस बुक का नाम पता होना चाहिए एंड इसके साथ ही नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ इनकी कोई और बुक जो भाई पहले आई हुई है। इसके बाद अगर हम देखें तो international labour day, international labour day भाई काफी इंपॉर्टेंट डे माना जाता है। फर्स्ट मई को world wide international labour day celebrate किया जाता है। इस डे को वर्कर्स डे या मे डे के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद अगर हम देखें तो नासा का भाई नया नाम पड़ा है जो इनका हबल टेलीस्कोप है। तो नासा का जो नेक्स्ट जनरेशन स्पेस टेलीस्कोप है wide field infrared survey telescope, जिसको ये बोलते हैं W first after the first agency, जो नासा के फर्स्ट चीफ एस्ट्रोनॉमर थे नैन्सी ग्रेस रोमन, इनके नाम पे रखा गया है। नैन्सी ग्रेस रोमन जो है it is considered as mother of Hubble space telescope. Hubble space के आपके बारे में बहुत सुना होगा, बहुत ही फेमस एक टेलीस्कोप है। तो इनका जो नया जो नासा का टेलीस्कोप है इसका इन्होंने रीनेम कर दिया और वो रीनेम किसके ऊपर रखा है, जो स्पेस एजेंसी के फर्स्ट चीफ एस्ट्रोनॉमर है। ठीक है, तो आपको नाम पता होना चाहिए, फुल फॉर्म पता होना चाहिए एंड कौन है फर्स्ट चीफ एस्ट्रोनॉमर ये भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। इसके बाद अगर हम देखें तो जैक मा भाई one of the most popular figure, Alibaba के फाउंडर के नाम से इन्हें ज्यादा जाना जाता है। तो सॉफ्ट बैंक से इन्होंने अपने आप को रिजाइन कर दिया और ये सॉफ्ट बैंक के बोर्ड पे नहीं रहेंगे एंड सॉफ्ट बैंक पे इन्होंने थर्टीन इयर्स तक सर्व किया, बट अब इन्होंने इसको छोड़ दिया है। इसके बाद अगर हम देखें तो CBSE central board of secondary education के नए चेयरमैन अपॉइंट हुए जिसका नाम है मनोज आहूजा। तो मनोज आहूजा जो है वो किसको रिप्लेस करेंगे? He will be replacing Anita Karwal, जिसको भाई कहीं और पोस्ट दे दी गई है and he has been appointed as the new chairman of CBSE. तो दोनों नेम्स आपको पता होने चाहिए, exams में आपसे पूछे जा सकते हैं। उसके बाद ईरान जो कंट्री है भाई, ईरान की जो करेंसी है वो रियाल है और बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, एग्जाम में हो सकता है बार बार यहां पे देखो तो ईरान की जो नेशनल करेंसी है वो अब वोट करी गई है, जो वहां के लॉ मेकर्स है उन्होंने कहा है कि नेशनल करेंसी को चेंज करेंगे रियाल से टोमान पे एंड इसके लिए अप्रूवल हो चुका है। एंड ईरान जो है दो साल तक दोनों करेंसी को यूज करेगा, जिसमें उसको ऑब्जेक्टिव रहेगा दो साल में सारा का सारा रियाल करेंसी लेना है एंड टोमान से रिप्लेस कर देना है। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये फ्रीक्वेंट क्वेश्चन काफी सारे exams में। तो आई होप आपको भाई सारी की सारी इंपॉर्टेंट current affairs पता चल गई है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर करना है अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि सब लोग अपडेटेड रहें, सारी की सारी नॉलेज उनको मिलती रहे। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कोई कोर्स लेना है तो भाई आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हो, कोई क्वेरी है तो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर देना। So all the best, thank you so much, take care.